हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में। आज का ये एपिसोड हमारा एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर है। आजकल के समय में हम अक्सर पेरेंट्स को, टीचर्स को और इवन स्टूडेंट्स को ये शिकायत करते हुए देखते हैं कि बच्चों की हैंडराइटिंग बहुत ख़राब हो रही है, वे अच्छे से लिख नहीं पा रहे हैं, पेपर पर प्रेजेंटेशन उनका पुअर है, जिसके वजह से कहीं ना कहीं उनके मार्क्स पर इसका असर पड़ता है और ओवरऑल परफॉर्मेंस पर असर पड़ता है। हैंडराइटिंग हमारा रिप्रेजेंटेशन है, जिस तरीके से हम आ, अच्छे कपड़े पहनना पसंद करते हैं सो that हम अच्छा दिखे, समाज पर एक अच्छा प्रभाव पड़े, उसी तरीके से पेपर पे जब हम लिखते हैं कोई बात तो वो भी हमें हमारा प्रतिनिधि करता है। हमें हमारे जब टीचर्स उन पेपर्स को चेक करते हैं तो वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ स्टूडेंट के बारे में बताता है, ये हमारे इम्प्रेशन पे प्रभाव डालता है। अगर ख़राब हैंडराइटिंग होगी तो सिंपल सी बात है कि जो शिक्षक उस कॉपी को चेक कर रहे होंगे उनका मूड प्रभावित हो सकता है और जिस वजह से आप अच्छा आंसर लिखने के बावजूद आप अच्छे नंबर स्कोर नहीं कर पाते हैं। और ये एक ऐसा इशू है जिसके ऊपर बहुत सारे स्टूडेंट्स उतना ध्यान नहीं देते हैं जितना ध्यान वे लोग चैप्टर को समझने में या फिर चैप्टर को का आंसर लिखने में जहाँ तक वो महत्व देते हैं, वो उस डिग्री तक अपने हैंडराइटिंग पर जोर नहीं लगा पाते हैं या फिर कभी-कभी वो इतना सोच भी नहीं पाते हैं कि हैंडराइटिंग उनके लिए कितना मायने रख सकता है। लेकिन चूँकि मैं एक शिक्षक हूँ और मैं यहाँ पर सभी शिक्षक वर्ग को भी कहीं ना कहीं प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत सारे शिक्षक इस बात से सहमति जताएंगे कि कॉपी चेक करने वक्त हैंडराइटिंग को लेकर के जब हम लोग बच्चों के हैंडराइटिंग देखते हैं, जो कॉपी चेक करते हैं, तो कितनी परेशानी का सामना करना पड़ता है। कई बार उनके शब्द समझ में नहीं आते हैं, कई बार हैंडराइटिंग पे जो पेपर पे जो निखर के सामने आया है उससे उस बच्चे के बच्चे के बारे में अच्छे विचार नहीं आ पाते हैं, या फिर मूड इरिटेट हो जाता है, या फिर अच्छा आंसर होते हुए भी, होने के बावजूद भी नंबर देने की उतनी इच्छा, प्रबल इच्छा होती नहीं है, तो कहीं ना कहीं बच्चे प्रभावित होते हैं उससे। तो इस बात पे हमके हमें समझना है आज के वीडियो में कि किस प्रकार हम अपने हैंडराइटिंग को सुधारें, क्या-क्या ऐसे काम करें जिससे हमारे स्टूडेंट्स का हैंडराइटिंग सुधरे और हमें अच्छे स्कोर मिले और हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी वो हाई हो और ओवरऑल परफॉर्मेंस पे इसका एक पॉजिटिव प्रभाव पड़े। तो स्वागत करते हैं, स्वागत करता हूं मैं आप लोगों का इस वीडियो में। इसका शीर्षक है पेन पेपर एंड हैंडराइटिंग। जी, अगर हम हैंडराइटिंग की बात करें तो हमारा कलम, ये तो बोर्ड का कलम है जो मेरे हाथों में है, लेकिन जब हम पेपर पे लिख रहे होते हैं तो उस समय हमारे हाथ में एक टूल होता है जिसको हम कलम बोलते हैं, जिसका एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है हमारे हैंडराइटिंग के ऊपर। ठीक उसी प्रकार से जब कोई भी प्लेयर, मतलब अगर क्रिकेट प्लेयर है तो उसके लिए उसका बैट, या बॉल, उसका एक टूल है कि बैट को सही से कैसे पकड़ना है, बैट किस क्वालिटी की होनी चाहिए, गेंद अगर है तो गेंद किस क्वालिटी की है, क्योंकि टूल के हिसाब से भी ये डिसाइड होगा कि हमारी जो खेलने की जो क्वालिटी है वो कैसी रहेगी। एक बहुत महत्वपूर्ण है और अच्छे खिलाड़ी हमेशा अपने सही टूल्स का सिलेक्शन करते हैं। फिर आता है हमारा पेपर, जिस पर हमें लिखना होता है, तो पेपर की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है। सीधे ये बोल देने से कि नहीं हम किसी भी पेपर पर या किसी भी कलम से सुंदर हैंडराइटिंग लिख सकते हैं, हाँ ये पॉसिबल है, लेकिन उनके लिए जो बहुत एक्सपर्ट है, उनके लिए जो बहुत ज़्यादा अभ्यस्त है और उनको कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है उनके लिए। लेकिन अधिकांशतः ऐसी अधिकांशतः बच्चे ऐसे नहीं हैं। उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ख़ास करके तब जब वो हैंडराइटिंग से इंट्रोड्यूस हो रहे होते हैं, जब वो प्राइमरी लेवल से सेकेंडरी लेवल में जा रहे होते हैं, उस वक्त में जब ये ट्रांजिशन होता है, जब हम पेंसिल को छोड़ करके कलम हाथ में पकड़ते हैं, तो बच्चे उस समय अभ्यस्त नहीं होते हैं, उनकी कोई प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होती है कि आप पेंसिल से लिखना और कलम से लिखने में क्या फ़र्क होता है, इसके बारे में उन्हें जानकारी नहीं होती है, जिस वजह से वो कलम पर शिफ्ट होते हैं and they do not know how to use pen efficiently और what pen to use at what time. और चूँकि इसके प्रति कोई कॉन्शियसनेस होता नहीं है, तो समय के साथ वो जैसा हो रहा है वैसी ही प्रक्रिया में इन्वॉल्व होते हैं और फिर वो आगे बढ़ते जाते हैं। अगर समय के साथ हैंडराइटिंग में थोड़ी बहुत सुधार हो सकी तो ही, अन्यथा वो वैसी ही रह जाती है। तो आज हम इन सभी विषयों को टच करेंगे, इसकी टेक्निकलिटी को समझेंगे और हर एक छोटे छोटे पॉइंट पे बात करेंगे जिससे हमारा हैंडराइटिंग सुधर जाए और ये इशू पे हम लोग काम करते हुए इस, इस इशू का जड़ से इलाज कर दें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं हम इस टॉपिक का। तो हमारा सबसे पहले समझना यह है कि हमारा आज की समस्या क्या है, क्यों हैंडराइटिंग बच्चों की ख़राब होती जा रही है। तो कुछ महत्वपूर्ण कारण भी है कि वजह से ये हैंडराइटिंग का इशू बच्चों में आ रहा है। उन महत्वपूर्ण कारणों को हम लोग पहले समझते हैं। पहला है कि अभी आज के समय में हमारा राइटिंग वर्क काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है, क्योंकि डिजिटाइजेशन का ज़माना है, आजकल हम लोग गैजेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें कि रिटन वर्क बहुत ज़्यादा कम हो गया है। यूट्यूब पर वीडियोस देख लेते हैं, शॉर्ट नोट्स बनाते हैं। तो बहुत सिंपल सी बात है कि जिस चीज़ को हमें सुधारना है, अगर हम उसका अभ्यास ही कम कर दें तो बहुत सिंपल सी बात है कि वो जो क्वालिटी है हमारी वो रिड्यूस कर जाएगी। तो आज के समय में यही हुआ है कि जैसे ही डिजिटाइजेशन हुआ है और ख़ास करके आजकल के एग्ज़ाम एजुकेशन जो पैटर्न है, ठीक है, एजुकेशन पैटर्न, इसके वजह से भी, ठीक है। तो पहला रीज़न है हमारा कि भाई मोर फोकस ऑन रोड, अच्छा ठीक है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। डिजिटल गैजेट्स, ठीक है, तो डिजिटल गैजेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, मोबाइल या लैपटॉप्स या फिर टैबलेट्स, इस पर हम लोग ज़्यादा फोकस रहते हैं, इसके थ्रू एजुकेशन प्राप्त करते हैं, शिक्षा लेते हैं। उसके बाद हमारा आज के समय का जो एजुकेशन पैटर्न है, एजुकेशन पैटर्न आज के समय का क्या कहता है, रोट लर्निंग पे फोकस रहता है, या फिर हमारे पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं जिसे हमें ए बी सी डी करके ऑप्शन दिया रहता है और उसके ऊपर हमें बस पेंसिल से या पेन से, कलम से उसे राउंड अप करना होता है, ब्लॉक्स भरने होते हैं, जिससे हमारा राइटिंग वर्क अगेन रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। और होमवर्क का भी जो पैटर्न होता है उसमें लिखित कार्य बहुत कम दिए जाते हैं, जिसके वजह से लिखने का अभ्यास बच्चों का बहुत कम है, जिसके वजह से ये धीरे धीरे ये जो हैंडराइटिंग की जो क्वालिटी है वो समय के साथ घटते जा रही है, ठीक है। तो दो महत्वपूर्ण कारणों के विषय में हम लोगों ने बात की। पहला है कि आजकल का जो एजुकेशन पैटर्न है वो वो चेंज हुआ है, बदला है। दूसरा है कि डिजिटल गैजेट्स के कारण जो हमें पर, जो, जिसके कारण हमें प्रभाव पड़ रहा है। तीसरा है रोट लर्निंग हमारा बढ़ गया है। उसके बाद है losing importance of pen and paper, pen और पेपर का भी महत्व घटते जा रहा है। अब ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि बात हैंड राइटिंग की हो रही है तो सिंपल सी बात है, हैंड राइटिंग की बात हम लोग अगर कर रहे हैं तो उसमें पेन और पेपर का योगदान सबसे ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन पेन कैसा होना चाहिए, पेन की जानकारी हमें सही से है या नहीं है, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस बाज़ार में जाते हैं, जो भी कलम मिला, और ख़ास करके जब कलम चुनने की बात आती है तो हम लोग सस्ते से सस्ता कलम चुनना चाहते हैं, और इस बात पे ध्यान न देते हुए कि पेन भी मैटर कर सकता है हमारे हैंडराइटिंग में। क्योंकि जनरली मैं, मेरे अनुभव में यही आया है कि मैं देखता हूँ पेरेंट्स को या टीचर्स को भी कि यार किसी भी कलम से लिखो क्या हो जाता है, सब कलम से तो लिखना ही होता है। बात सही है कि हर कलम से तो लिखना ही होता है, लेकिन कलम भी मैटर करता है। और क्यों नहीं मैटर करेगा? हर स्पोर्ट्स पर्सन के लिए जैसे उसका टूल इंपॉर्टेंट है, उसी तरीके से हमारे लिए हर स्टूडेंट के लिए उसका कलम भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कलम एक बहुत बड़ा टूल है उसके हाथ में। तो एक टूल का सही टूल होना और टूल की पहचान होनी ये बहुत आवश्यक है। So that we buy right products from the market, we buy those product which are actually useful to us. Is that clear? तो इसलिए हमें जब भी हम कलम खरीदे खरीदने जाएं, मतलब जब मैं जो ये लेक्चर दे रहा हूँ, जब इसकी बात बात इसके बारे में जब हम लोग बात कर लेंगे, तो आइंदा से आप इस बात पे गौर कीजिएगा कि जब भी हम मार्केट में कलम खरीदने जाएं तो कुछ चुनिंदे बातों का ध्यान रखते हुए कलम को परचेस करें, ठीक है। उसके बाद पेपर की क्वालिटी, इसके ऊपर भी शायद ही लोग ध्यान देते हैं। इस बात का जब हम लोग कॉपी खरीदने जाते हैं तो we do not care about कि वो कॉपी के जो पन्ने हैं वो कितने जीएसएम पे, कितने जीएसएम के होते हैं। अब जीएसएम क्या होता है? तो ग्राम पर स्क्वायर, ये पेपर का वेट होता है, ठीक है। जितना ज़्यादा वेट होगा पेपर की क्वालिटी उतनी ही अच्छी होगी। जनरली लिखने के लिए 70 जीएसएम से लेकर के 70 जीएसएम से लेकर के 90 जीएसएम के पेपर को ठीक माना जाता है, जिसमें कि 70 जीएसएम सबसे लो क्वालिटी का पेपर हो गया और 90 GSM would be the best quality to write on, ठीक है। तो 90 जीएसएम का पेपर सबसे अच्छी क्वालिटी की पेपर हो गई जिस पे हम लोग लिख सकते हैं। You can go even further, आप 100 जीएसएम या 120 जीएसएम पे भी जा सकते हैं, लेकिन वो लिखने के पर्पस के लिए नहीं है, उसके अदर यूजेज है, प्रिंटर्स और फ्लायर्स बनाने के लिए यूज़ है। लेकिन for writing purposes we must prefer somewhere between 70 GSM and 90 GSM या फिर 80 जीएसएम, ठीक है। तो 70 जीएसएम को भी मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन होगा कि प्रेफर ना किया जाए। 80 टू 90 जीएसएम के पेपर क्वालिटी बहुत अच्छी होती है जिस पे हर प्रकार के कलम अच्छे से लिख सकते हैं। क्योंकि जब हम अब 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 आप पूछेंगे कि सर आप जीएसएम की बात क्यों कर रहे हैं, तो मैं ये भी अब क्लियर कर देता हूँ कि मैं जीएसएम की बात क्यों कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए, हम लोग जब ये पेन खरीदते हैं तो पेन के प्रति अवेयरनेस कम है, राइट। अब पेन कौन सा खरीद रहे हैं, तो पेन हमारे पास पहले समझना है कि पेन कितने प्रकार के होते हैं। अब pen is mightier than the sword, ठीक है। कलम की ताकत तलवार की ताकत से ज़्यादा, ये बहुत पुराना प्रभाव है हमारा, ठीक है। अब तलवार यहाँ पर क्या है? तलवार एक हथियार है जो किसके हाथ में जनरली दिखता है, शोभा देता है कि योद्धा के हाथ में, जो जंग मैदान में युद्ध करने जाता है। अब उसको एक सही क्वालिटी का तलवार ना मिले, योद्धा कितना भी क्वालिटी वाला क्यों ना हो, योद्धा कितना भी एक्सपर्ट क्यों ना हो, अगर उसके हाथ में सही तलवार नहीं मिलेगा तो ऑब्वियस सी बात है वो युद्ध भी अच्छे से नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। ठीक उसी प्रकार से जब हम पेन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, तो पेन भी हमारे हाथ में क्या है, एक हथियार के समान है, जिसका इस्तेमाल हमें कहाँ करना है। सिंपल सी बात है, जंग के मैदान में तो नहीं करने वाले हैं, लेकिन हाँ एक दूसरे जंग के मैदान में करते हैं। मैंने इसको अपने हिसाब से बनाया है, मैं जैसा समझता हूँ कि the pen in your hand is like a sword and paper is the battle ground. Yes, जो कलम आपके हाथ में है वो क्या है, वो एक तलवार है, और जो पेपर है वो आपका बैटल ग्राउंड है, ठीक है। कई लोगों के बच्चों के जब हम लोग हैंडराइटिंग देखते हैं, जब आंसर शीट हमारे पास सामने आता है, तो जो लिख के सामने आता है, ऐसा प्रतीत होता है कभी-कभी कि शायद उस पेपर पे जंग लड़ी गई है, कोई भी लेटर स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, ठीक है, बिल्कुल घिसा हुआ पिटा हुआ इस तरह से किया हुआ स्मजेस होते हैं उसके ऊपर, तो वो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देता है कि इस पे जंग लड़ा गया है। मैं इसका एक उदाहरण भी आपको देना चाहूँगा। ये देखिए, ये यहाँ पे एक सैंपल है जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये पेपर ऐसा दिख रहा है जैसे मानो कि युद्ध का मैदान का क्षेत्र है और खून की बूंदें चारों तरफ छिटी गई है, ठीक है। इस पर कुछ भी पढ़ पाना, कुछ भी लिख पाना, कुछ भी देख पाना किसी भी शिक्षक के लिए, किसी भी व्यक्ति के लिए पॉसिबल नहीं होता है। और ये लाइव एग्जाम्पल्स है, बच्चों के हैंडराइटिंग के ही हैं, ठीक है।
और इसके पीछे का रीज़न क्या है? बहुत सारे कारण हैं जिनके ऊपर अभी हम लोग बात करने वाले हैं, जिसमें कि एक महत्वपूर्ण कारण के बारे में हम लोग फिलहाल बात कर रहे हैं जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है सही कलम का चुनाव और सही पेपर का चुनाव, राइट। इसके पहले मैं बात कर रहा था कि जब भी हम मार्केट में कलम खरीदने जाते हैं और चूँकि कलम का उपयोग कहाँ होने वाला है, वो पेपर के ऊपर होने वाला है, राइट। पेन का इस्तेमाल कहाँ करने वाले हैं? पेपर के ऊपर। पेपर के बारे में मैंने क्या कहा कि 70 जीएसएम से लेकर के कहीं ना कहीं ये 90 जीएसएम के बीच में होना चाहिए और 70 जीएसएम जिसमें कि सबसे लो क्वालिटी का पेपर है, ठीक है। तो अगर आप 80 जीएसएम को भी प्रेफर करते हैं, it will be well and good, ठीक है, ये अच्छा है। मेरे रिकमेंडेशन के हिसाब से 90 80 GSM to 90 GSM you may prefer to write on. लेकिन अब इस बात का ध्यान हम देंगे नहीं, मतलब जब भी हम कॉपी खरीदने जाते हैं तो पेरेंट्स या टीचर्स जो भी कॉपी खरीद रहे हैं, स्टूडेंट्स भी, वो इस बात पे ध्यान नहीं देते, वो बस देखते हैं कि कॉपी कितनी मोटी है, कितनी पतली है, पन्ने छू के देख लेते हैं या वो भी शायद नहीं देखते हैं। और हाँ, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं वो देखते हैं दाम, कि सस्ते से सस्ते दाम में हमें सामान मिल जाए। ठीक है, सस्ते दाम में आप सामान खरीदिए, लेकिन सस्ते दामों में भी अच्छी क्वालिटी आती है, ऐसी बात नहीं है। वो तभी संभव है जब हम इसके ऊपर थोड़ा काम करेंगे, ठीक है ना। अब जब हम पेपर खरीद चुके हैं, अब we don't know कि वो पेपर की क्वालिटी कैसी है, ठीक है। उसके बाद फिर हम कलम भी खरीद लेते हैं without knowing that what that pen is going to do on this paper, ठीक है। तो अब बहुत तरह के कलम होते हैं, अब इसकी चर्चा हम लोग आगे करने वाले हैं, लेकिन पहले आप इंतज़ार कीजिए। तो पेन अगर मान लेते हैं, पेन की टिप साइज़ भी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। पेन का क्या क्या होता है, तो पेन का टिप साइज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद पेन कैसा है, मतलब आपके पास रोलर बॉल पेन है या फिर आपके पास बॉल पेन है या फिर आपके पास फाउंटेन पेन है, ठीक है, या फिर आपके पास जो पेन है उसका इंक जो है, पेन की इंक जो है, क्या इसके बारे में आपको कुछ पता होता है? इंक जब होता है, जब बात करते हैं तो एक होता है oil based ink, oil based ink. अब ये ऑयल बेस्ड इंक का प्रयोग जनरली कहाँ होता है, किस में होता है? तो सिंपल सी बात है कि ये बॉल पेन में ऑयल बेस्ड इंक का इस्तेमाल होता है, ठीक है। उसके बाद रोलर बॉल में जनरली वाटर बेस्ड इंक होता है, ठीक है, वाटर बेस्ड इंक। अब देखिए, अब अगर आपको नहीं पता है कि आप जो कलम खरीद रहे हैं वो रोलर बॉल है या बॉल पेन है, अगर बॉल पेन है तो उसमें ऑयल बेस्ड इंक होगा, अगर ऑयल बेस्ड इंक है तो उसकी कंसिस्टेंसी क्या है, ठीक है। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप सारे एक एक चीज़ का आप वहाँ पे नुस्खा निकाल लीजिए, जो टिप मैं दूंगा उससे बिल्कुल बहुत आसान हो जाएगा, बस लिख के वहाँ देखना होता है और लिख के देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि okay this is good for me, ठीक है।
तो लेकिन इस अनअवेयरनेस के साथ जब हम चीज़ों को ख़रीदते हैं और फिर जब उसको कॉपी में या स्कूलों में या घरों पर जब इस्तेमाल करते हैं तो फिर जो आउटपुट निकल के सामने आता है वो हमारे हिसाब से बिल्कुल नहीं होता है। और तो फिर हम आराम से कहने लगते हैं कि यार हमारी हैंडराइटिंग ख़राब है, ये ऐसा नहीं लिख रहा, वो वैसा नहीं लिख रहा, या जो डिज़ायर रिजल्ट है वो मिल नहीं रहे। तो मेरा कहना बहुत स्पष्ट है कि अगर हम इन सारे चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान दे देंगे तो बहुत ज़्यादा मायने में हमारी हैंडराइटिंग खुद ब खुद सुधर जाएगी, है ना। अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं और पहले इसकी चर्चा कर लेते हैं राइट पेन क्या होना चाहिए। चलिए, तो राइट पेन क्या है कि it should not smudge, ये स्मज नहीं करना चाहिए। अब स्मज करने का क्या मतलब होता है? जैसे सपोज कीजिए कि मैं अगर यहाँ पे पेन शब्द लिख रहा हूँ तो ये पेन क्लियर कट दिखाई देना चाहिए। अगर ये कोई भी कलम, अगर इस पेन को लिखने वक्त कहीं से भी अगर ये स्मज करेगा तो ये फैलेगा, ठीक है, ये फैल जाएगा, ये लेटर जो है वह स्पष्ट नहीं आकर के ये फैलने लगेगा पेपर पे। कई बार आप देखते हैं कि कोई भी जब हम लिखते हैं तो वो फैल जाता है। या अगर यहाँ पर आपने बिंदु छोड़ा है, कई बार बॉल पेन में क्या होता है कि लिखते लिखते यहाँ पे डॉट आ जाता है, ठीक है, उसका जो ऑयल होता है वो लीक करता है, वो ज़्यादा लीक करता है। उस बात पे फिर अगेन हम ध्यान नहीं देते और फिर जब अगला लेटर लिखेंगे तो एक डॉट सा बन जाता है और फिर जब इस जैसे ही इस पर अगर हाथ लगाते हैं तो वो फैल जाता है, उसी को बोलते हैं स्मजिंग। तो पेन हमारा स्मज नहीं करना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जिस पे ध्यान देना होता है। उसके बाद it should be easy to hold, एक कलम जो होना चाहिए बिल्कुल आसानी से आप उसको पकड़ सके। पेन का grip is very very important. तो मेरे हिसाब से आपको वैसे कलम प्रेफर करने चाहिए जो आपके हाथ में अच्छे से आए। दूसरी बात, आजकल प्लास्टिक के ही जनरली बॉडी जो होता है कलम का वो प्लास्टिक के ही बने होते हैं। बेहतर होगा कि अगर आपके कलम पर ग्रिप हो तो that will be easy for you. अगर आप लंबे एग्ज़ाम देते हैं, फॉर एग्जांपल तीन घंटे चार घंटे के पेपर वाले देते हैं, cbse बोर्ड वाले स्टूडेंट्स हैं आप, और आपको लॉन्ग आवर के लिए लिखना पड़ता है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये कंप्लेन आता है कि सर लिखते लिखते हाथ में दर्द हो जाता है, ये उंगली फूल जाती है, या हाथ में फटीग हो जाता है, मतलब हाथ थक जाता है। जैसे पहले दिन हमने पेपर दिया, फिर अगले दिन जब पेपर देंगे, उसके बाद फिर अगले दिन पेपर देंगे, तो जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा हाथ के लिखने की जो क्षमता होगी या हाथ में कहीं ना कहीं नसों में दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से लिखने की कैपेसिटी हमारी, स्पीड हमारा स्लो हो जाता है, ठीक है। तो अगर इस बात पे हम ध्यान दें कि हमारा जो कलम है वो ईजी टू होल्ड है और वो हमारे ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं बना रहा है, तो सिंपल सी बात है कि that will make easier for you to write, ठीक है। तो हमारा कलम कैसा होना चाहिए, ईजी टू होल्ड होना चाहिए। उसके बाद एक अच्छा ग्रिप अगर मिल जाए तो बहुत रबराइज ग्रिप होता है कलमों में, इस बात पे आप ध्यान देंगे कि एक रबराइज ग्रिप वाला कलम हाथ में रखें या ख़रीदें। उसके बाद कलम की इंक बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा हल्की भी नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे कलम की कंपनियां ऐसी हैं, खास करके अभी के समय में आने वाली जो कंपनियां हैं वो इस बात का ध्यान नहीं रखती। उसका जो लिड होता है आप लिख के देख लो, ज़रूरत से ज़्यादा डार्क होता है। That again is very very difficult for a teacher to check check the paper if it is written in too dark ink. लेकिन फिर बहुत सारे कलम ऐसे होते हैं जिसका इंक बहुत ज़्यादा लाइट होता है, लिखने का तो लिख देते हैं, लेकिन again it becomes very difficult to read whatever is written on the paper, ठीक है। तो इस बात पे ध्यान देना है कि जो पेन का इंक है और उसका जो डार्कनेस है, उसका जो लाइटनेस है वो प्रॉपर होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा डार्क होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा लाइट होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद it should write smooth and should not bleed, और ये ब्लीड भी नहीं करना चाहिए। जनरली देखिए बॉल पेन ब्लीड नहीं करता है, ठीक है। ब्लीड करने का मतलब ये हुआ कि कुछ इस तरीके से आकृति नज़र आएगी, जैसे ही भी आप कुछ लिखिएगा तो वो फैल सा जाएगा, ऐसा लगेगा कि खून की छींटें पड़ी हुई हैं। वो जनरली किस में होता है तो रो, रोलर बॉल में होता है, ठीक है। तो ब्लीड करने की समस्या जो है वो रोलर बॉल पेन में और सबसे ज़्यादा फाउंटेन पेन में। अब देखिए फाउंटेन पेन की बात मैं इस वीडियो में तो नहीं करने वाला हूँ, मैं उसको प्रेफर नहीं कर रहा हूँ अभी के समय के लिए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज़ नहीं है, हाई मेंटेनेंस पेन है। वो पुराने समय में लोग उसका इस्तेमाल किया करते थे, अब आज के समय में हमारे पास ना ही उतना समय है, ना ही उतना परख है कि फाउंटेन पेन को कैसे मेंटेन करना है, ठीक है। तो दैट इसलिए मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। हालांकि अगर मैं क्लासिक्स की बात करूँ तो ऑब्वियस सी बात है फाउंटेन पेन इज़ रॉयल, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट्स को मैं फ़िलहाल आज के समय में प्रेफर नहीं करूँगा कि वो फाउंटेन पेन से लिखें, ठीक है। हाँ, जब आप बड़े हो जाएं, ठीक है, शौकिया आपको लिखना है, आप एक बहुत अच्छे लेखक हैं, then you can use fountain pen for that purpose, ठीक है। लेकिन otherwise as students I am I will be just be limited to ball pens, I will be limited to roller ball pens, right. We will be not talking about fountain pens. Yes, there is one more kind of pen, that is gel pens, ठीक है, we will be talking. तो क्या होना चाहिए, ब्लीड नहीं करना चाहिए। ब्लीड जनरली कौन सा कलम करता है, if we leave out fountain pen then roller ball pen. अब ये ब्लीड क्यों करेगा? ब्लीड इसलिए करेगा क्योंकि आपने जो पेपर की क्वालिटी सेलेक्ट की है अपने लिए, पहली बात कि पेपर की क्वालिटी सेलेक्ट करने समय you have not taken care of that thing, right. तो अगर पेपर की क्वालिटी 70 जीएसएम होगा, ठीक है, this roller ball pen is definitely gonna bleed, ठीक है। तो इस बात पे ध्यान देना है। अगर आपको रोलर बॉल पेन से लिखना अच्छा लगता है, अगर आपको पसंद है, तो फिर आपको 70 जीएसएम से हायर रेंज वाले पेपर आपको खरीदने होंगे, ठीक है। For example you may prefer 80 GSM paper और 90 जीएसएम पेपर, ठीक है। तो अगर हमें रोलर बॉल पेन से लिखना है, अगर रोलर बॉल पेन आपका पसंद होता है, then what we have to prefer, we have to prefer the quality of paper to be more than 70 GSM, that is between 80 GSM and 90 GSM. Only then you are gonna use roller ball pen without bleeding. Otherwise वो उसको ब्लीड करना है एंड योर राइटिंग विल, एक पेज पे लिखेंगे पीछे पन्ने पे वो छप जाएगा, ठीक है। ऐसा समस्या होता है जनरली। और आजकल ये समस्या बॉल पेन्स में भी आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डार्क बॉल पेन्स लिखने वाले को प्रेफर कर लेते हैं without taking care of the quality of the paper. That is why I talked about the quality of paper earlier, right.
तो ये सारे पॉइंट समझ में आ गए कि हमारे लिए सही कलम क्या हो सकता है। तो हमारे लिए कलम सही क्या है, मैं फिर से रिवाइज करवा रहा हूँ। It should not smudge on the first hand, second it should be easy to hold, third it must have a nice grip, and the ink should not be too dark, to not too light, और it should write smooth and should not bleed. अब ब्लीड क्या होता है वो भी बता दिया, ब्लीड कौन सा कलम करेगा ये भी बता दिया, और अगर वो उसको ना करना है तो उसके लिए हमें कौन सा स्टेप लेना है, that also I have talked, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं टाइप्स ऑफ पेन्स, इसको अब थोड़ा डिटेल में समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं बॉल पेन्स की। बॉल पेन्स साधारण तौर पर हम लोगों ने देखा है, जैसे कि इन सब नाम को आपसे परिचित होंगे, Reynolds Jetter, Link Glicer, Win Guide, Cello pin point, ये सब बॉल पेन है, ठीक है, जो साधारण तौर पर मार्केट में मिलते हैं, काफ़ी सस्ते, चीप एंड best होते हैं, ठीक है। लेकिन इसका जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो हमें गौर करना चाहिए वो है इसका टिप साइज़, ठीक है, इसका जो पॉइंट साइज़ होता है, this is the tip of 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 a pen. तो कई बार इस पे भी हम बिना ध्यान दिए हुए कलम को खरीद लेते हैं कि भाई 0.5 mm की जो टिप है, उसके बाद 0.6 mm की जो टिप है, उसके बाद 0.7 mm की टिप है, और it goes on further like this and it may go around 1.0 mm, ठीक है। 1.0 mm की भी कलम आती है, उसको भी मैंने देखा कई सारे स्टूडेंट्स को यूज़ करते हुए। तो देखिए हर टिप साइज़ का अपना एक पर्पस होता है, and you must be knowing this, only then you are going to use a pen for the right purpose. Otherwise किसी भी कलम को आप किसी भी पेपर पे चलाइएगा, किसी भी पर्पस से चलाइएगा, तो सीधी सी बात है वो आपके हैंडराइटिंग पे प्रभाव डालने वाला है। तो मैं यहाँ ये बात नहीं कर रहा कि आप अपने हैंडराइटिंग पर इस तरह से कुछ काम कीजिए, कुछ ऐसा कुछ कीजिए जो प्रैक्टिस कीजिए, अभी फ़िलहाल उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, उसकी बात भी करूँगा मैं, लेकिन फ़िलहाल जो हमारे हाथ में टूल है उसकी बात कर रहा हूँ कि राइट टूल होना कितना आवश्यक है, ठीक है। तो 0.5, 0.6 एंड 0.7, अब देखिए तीनों के बीच में क्या फ़र्क हो सकता है और कैसे हम लोग इसका काम कर सकते हैं। देखिए तो पॉकेट फ्रेंडली होता है कौन, ball pen, and can write on almost any kind of paper. और कुछ पर्सनल चॉइसेस मैंने यहाँ दे दिए हैं, हालांकि पर्सन टू पर्सन ये वेरी करता है, ये कुछ मेरे पर्सनल चॉइसेस हैं जो मुझे लगता है ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका बहुत अच्छा रहता है। और बहुत सस्ते कलम आते हैं, Reynolds Kabure 0.7, I guess I must be having this in my pocket, I can show you. Yes, this one you must have seen. बहुत सस्ती कलम है, बहुत पुरानी कलम है, ओल्ड इज गोल्ड वाली बात है, ठीक है। और इसका ग्रिप और बाकी सारे फ्लो वगैरह सब कुछ बेहतर है, अच्छा है। तो you can use this pen. Otherwise Link Glicer again very popular pen among students. Butterflow you must be knowing about that. Reynolds Jetter, Win Guide, Cello pin point, all these pens are very very good. अब इसकी बात हम लोग कर रहे हैं इंपॉर्टेंस ऑफ टिप साइजेस, ठीक है।
0.7 किसके लिए रिकमेंडेड है? 0. For beginners as it writes smooth with less pressure on fingers, ठीक है। तो 0.7 टिप का पेन हम किनको प्रेफर कर सकते हैं? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात किया था वीडियो की शुरुआत में कि वो बच्चे जो पहले पेंसिल से लिखा करते थे, ठीक है, और अब वो पेन में शिफ्ट कर रहे हों, ठीक है, क्योंकि School के स्टूडेंट्स क्लास थ्री या क्लास फोर से आई गेस, क्लास फोर से आई गेस वो पेन की ओर शिफ्ट करते हैं पेंसिल से, तो उस वक्त उनको पेन की कोई खास समझ नहीं होती है, ठीक है। तो उस समय में for beginners it is very very preferable that you use 0.7 mm point size pens. वो काफ़ी स्मूथ होगा लिखने के लिए, वो हमारी उंगलियों पर प्रेशर नहीं लगाएगा और हैंडराइटिंग बनाना काफ़ी आसान हो जाता है उस केस में, ठीक है। लेकिन अगर आप उस समय में अगर आप 0.5 टिप साइज का साइज़ का पेन खरीद लेंगे, you are a beginner and you are using 0.5 tip size, तो ऑब्वियस सी बात है 0.5 टिप साइज जो होगा वो काफ़ी पतला लिखेगा और उससे प्रेशर भी बहुत ज़्यादा पड़ता है पेपर पर। कई बार छोटे बच्चे प्रेस, चूँकि उनको पता नहीं होता कि कितना प्रेशर लगाना है, एंड दे राइट, और वो काफ़ी गड़ा करके कॉपी पे लिखते हैं, जिसके वजह से पन्ने के पीछे का साइड हल्का फट भी जाता है, टेयर डाउन हो जाता है और काफ़ी मुश्किलों का सामना करते हैं, बच्चे भी करते हैं, ठीक है। तो इसी के लिए 0.7 रिकमेंडेड है, खास करके बिगिनर्स के लिए जिन्होंने बस पेन से लिखना शुरुआत ही किया है। तो that you can say class four, class five, class six के बच्चे अगर 0.5 से लिखने का आदत लगाएं तो they will have a good grip on pen and they will have a proper knowledge on how to use pens properly, right. उसके बाद जब थोड़ा सा लिखने का प्रैक्टिस हो गया है तो 0.6 टिप साइज, ये ना ही ज़्यादा मोटा लिखेगा और ना ही बहुत ज़्यादा पतला लिखेगा। तो 0.6 टिप साइज जो है that is also very good to write on. और लास्ट में आता है 0.5 टिप साइज जो काफ़ी पतला लिखता है, ये फॉर एक्सपर्ट्स हैं जिनको कलम से लिखने का पूरा आदत हो चुका है, अच्छे तरीके से प्रैक्टिस हो चुका है, अभ्यस्त हो चुके हैं, they have command over that, ठीक है। तो they can use very well 0.5 tip size. ये काफ़ी पतला लिखता है, राइटिंग बड़ी क्लियर बनती है, लेकिन फिर उन्हीं के लिए जो those people who are very expert using this tip size, ठीक है, तो उन्हीं के लिए जो कलम से अच्छा लिख पाते हैं तो उनके लिए 0.5 टिप साइज रिकमेंडेड होगा। अदरवाइज आप अगर सीनियर स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, नाइन्थ टेंथ में है, सेकेंडरी में है, हायर सेकेंडरी में है, then you can use any of these tip size pen based upon your choice, ठीक है। लेकिन ये स्पेशल रिकमेंडेशंस किसके लिए है? उनके लिए 0.7 साइज जो बिगनर्स हैं, 0.6 जब आप थोड़ा सा आदत हो गया है आपको लिखने का, you can shift to 0.6, and when you think you have become expert to write with a ball pen, then you can use 0.5 tip size pen. Is that clear? I guess. Next हम लोग मूव करते हैं और समझते हैं जेल पेन्स के बारे में। देखिए ये भी बड़ा आ, अच्छा होता है जनरली, लेकिन बच्चे इसको या फिर पेरेंट्स, खास करके मैंने पेरेंट्स को देखा है जेल पेन को प्रेफर ना करने के। अब उनके पीछे का कारण क्या होता है? कारण ये होता है कि आ, मैंने जो सुना है वो ये है कि जेल पेन्स थोड़े महंगे होते हैं। अगर मैं कंपेयर करूं किससे, बॉल पेन से अगर कंपेयर करते हैं तो दे आर कॉस्टली। कॉस्टली का मतलब ये नहीं हुआ कि बहुत ज़्यादा फ़र्क है, लेकिन हाँ पाँच दस रुपये का अंतर ज़रूर पड़ता है, फाइव टू टेन रुपीज़ का अंतर आपको पड़ जाता है यहाँ पर। दूसरी बात ये कि ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, रिफिलिंग बहुत जल्दी करनी पड़ती है, ठीक है। तो इसकी जो रिफिलिंग होती है वो क्विक होती है, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है इंक, तो बार बार रिफिल बदलने की आवश्यकता पड़ जाती है, जबकि उसकी तुलना में बॉल पेन थोड़ा ज़्यादा लंबा लिखता है। तो ये दो मेन कारण है, पहला कि बार बार रिफिल ख़त्म होता है, बहुत जल्दी ख़त्म होता है, ऑयल बेस्ड होता है ये, और दूसरी बात ये कि थोड़ा सा कॉस्टली होता है, इस वजह से जनरली बच्चे इसको प्रेफर करते हुए दिखते नहीं हैं, लेकिन दे आर वेरी स्मूथ, ठीक है। तो best for the beginners as they are smooth to write and produce clean look. Gel pen से अपने आप हैंडराइटिंग बड़ी क्लीन दिखाई देती है, ठीक है। इसको मेहनत करने की कोई ख़ास आवश्यकता नहीं पड़ती है कि आपका हैंडराइटिंग क्लीन दिखाई दे। तो अच्छे हैंडराइटिंग का एक पहचान है कि वो क्लीन दिखता है, और ये कलम ऑटोमेटिकली वो क्लीनलीनेस प्रोवाइड करता है। तो अगर हम जेल पेन बिगिनर्स को रिकमेंड करते हैं तो मुझे लगता है शायद पेन के साथ उनका जो संबंध होगा, उनका जो रिलेशन आगे चल के डेवलप होगा, they will be using more efficiently, ठीक है। तो gel pen are definitely recommended to the beginners, ठीक है। अगर मैं 0.5 बॉल पेन की बात करूं और किसी जेल पेन की बात करूं, खास करके जेल पेन अगर 0.5 टिप साइज़ में है तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। तो यहाँ पर 0.5 टिप साइज़ का अगर जेल पेन इस्तेमाल कर रहे हैं तो that will be very good, because उस वो अलग ही लेवल का स्मूथनेस प्रोवाइड करता है, उसमें एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसलिए बिगनर्स के लिए हाईली रिकमेंडेड होता है, ठीक है। तो मैं तो चाहूँगा कि छोटे बच्चे जो हैं, जो इनिशियल तौर पे पेन से इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, तो they must prefer this gel pens. इस पे अब दे आर इनफ डार्क, ये इनकी डार्कनेस अच्छी होती है, ठीक होती है, ना बहुत ज़्यादा होता है ना बहुत ज़्यादा कम होता है, कंसिस्टेंट होता है। Ink gets over a bit fast, जो मैंने शुरुआत में ही चर्चा कर दिया। रिकमेंडेड टिप साइज 0.5 मैंने जैसा बता दिया। जेल पेन अगर आप खरीद रहे हैं तो फिर 0.6 या 0.7 लेने का कोई तुक मुझे न समझ नहीं आता। आप 0.5 टिप साइज से काम कीजिए, वो बहुत अच्छा चलेगा, बहुत क्लीन लुक देगा हैंडराइटिंग को, बहुत साफ लिखेंगे। अगर आपके लेटर्स फॉर्मेशन अच्छे नहीं भी हैं तो भी वो साफ़ सुथरा ही दिखाई देगा, ठीक है, अदर पेन्स के तुलना में। तो that is recommended by me. और पर्सनल रिकमेंडेशन की मैं बात करूं तो रेनॉल्ड्स रेसर जेल पेन आता है, अगेन ऑक्टेन जेल है, पायलट वी फाइव आर टी, ये थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, ये हंड्रेड रुपीज़ तक चला जाता है pilot V five R T, ये जेल पेन है, ठीक है।
And they are costlier than the ball pens. Obviously बात है बॉल पेन से ये थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली है, लेकिन इसे अगर सबसे कॉस्टली पेन की बात करूँ फिलहाल तो वह पायलट बी फाइव आर टी है, not recommended for all, only if you choose to buy it you buy it, otherwise you may use Reynolds Racer और ऑक्टेन जेल पेन, राइट। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा है रोलर बॉल, ठीक है, लिक्विड बेस्ड इंक होता है इसका, ठीक है, या फिर पिगमेंट बेस्ड भी होता है जनरली। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं यूनी बॉल की बात करूँ, अगर मैं यूनी बॉल आई की बात करूँ, आपने नाम सुना होगा यूनी बॉल आई का, यूनी बॉल आई, इसका पिगमेंट बेस्ड इंक होता है। उसके बाद फिर आपने जो सबसे सुंदर पेन है इस श्रेणी में वो है पायलट 0.5, ठीक है। इस श्रेणी में अगर रोलर बॉल की बात करूँ तो मुझे नहीं लगता कि पायलट 0.5 से कोई बेहतर कलम होगा। और बहुत सारे स्टूडेंट्स का ही नहीं, बहुत सारे ऑफिसर ग्रेड का भी यही चॉइस होता है। इनफैक्ट कि I S officers and other ministers also generally you can see them using this very pen Pilot 0.5 और पायलट वी फाइव, ठीक है। तो ये दो कलम अपने इस श्रेणी में सबसे best कलम है। महंगाई की बात करूं अगर इसकी, तो इसका कॉस्टिंग लगभग चालीस रुपये, पचास रुपये या साठ रुपये के आसपास पड़ता है, डिपेंडिंग, ठीक है, फोर्टी, फिफ्टी और सिक्सटी के रेंज में ये, ये सारे कलम आते हैं। तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं then you can use this pen. लेकिन फिर आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा जो मैंने, लेकिन मैंने जैसा शुरुआत में कहा कि अगर आप रोलर बॉल पेन से लिख रहे हैं, इनफैक्ट आप अगर पायलट से भी लिख रहे हैं, ठीक है, पायलट 0.5 से, तो फिर यहाँ पर पेपर की क्वालिटी मैटर करती है। You will have to be very selective about choosing the paper, it may not write on every kind of paper. तो उसके लिए मैंने शुरुआत में ही एटी जी जी एस एम और नाइन्टी जी एस एम के बीच का रेंज आपको दे दिया है। तो अगर आप इस क्वालिटी के पेपर पर लिख रहे हैं then definitely you can use Pilot 0.5, और इससे आपकी हैंडराइटिंग बाकी कलमों की तुलना में बहुत ज़्यादा साफ और क्लीन दिखाई देगी, अगर आप अपने हैंडराइटिंग पे पर्सनल कोई ख़ास प्रैक्टिस नहीं भी करते हैं इसके बावजूद, ठीक है। तो कॉस्टलीस्ट है among all those those pens. उसके बाद मे और may not be waterproof ink जो होता है इसका, कई बार लोग शिकायत करते हैं कि सर पायलट का पेन या फिर जो रोलर बॉल पेन होता है उसका वाटरप्रूफ इंक नहीं होता, इसकी चिंता होती है लोगों की। हाँ ठीक है, ये बात सही है कि अगर उसके ऊपर पानी गिरेगा तो वो फैल जाएगा या मिट जाएगा, लेकिन पिगमेंट बेस्ड जो इंक होती है वो पानी से नहीं मिटती है, ठीक है। कई सारे रोलर बॉल पेन आजकल के समय में आते हैं जो वाटरप्रूफ इंक प्रोवाइड करते हैं। जैसे मैंने यूनी बॉल की बात की तो यूनी बॉल का जो पेन है वो वाटर प्रूफ इंक प्रोवाइड करता है, ठीक है। इस पर पानी वगैरह गिर जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा, जस का तस रह जाएगा, ठीक है। अदरवाइज पायलट में फ़िलहाल वाटर प्रूफिंग की ऐसी कोई व्यवस्था उपलब्ध नहीं है। नॉट रिकमेंडेड फॉर बिगनर्स, ये बिगनर्स के लिए रिकमेंडेड बिल्कुल नहीं है, ठीक है।
Choices, choice will be personal according to affordability. ये चॉइस बिल्कुल आपका अपना होगा। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं महंगे कलम तो निश्चित तौर पर आप रोलर बॉल पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, but you need to take care of the papers, ठीक है, the quality of paper. Need good quality paper to write on. Personal recommendation Pilot 0.5, Uniball I extra fine, ठीक है। तो ये हो गया रोलर बॉल का पूरा कॉन्सेप्ट। आई गेस मैंने इसके रिगार्डिंग आप लोगों को, अ, सब कुछ समझा दिया है, ठीक है, कि कितने तरह के कलम हो गए। तो we have discuss ball pens, we have discuss roller ball pens, we have also discussed gel pens. Again what we have done, we have discussed tip sizes 0.6, 0.5 and 0.7। अब कुछ महत्वपूर्ण बातें, राइटिंग को सुधारे कैसे, क्या प्रैक्टिस करे, क्या करे नहीं करे, तो उसके रिगार्डिंग मेरे पास कुछ, अ, बातें हैं जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। अब देखिए, जब हम अब दो काम, जो दो बेसिक काम था हमें राइटिंग सुधारने को लेके, जो दो बेसिक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट लेवल पे कार्य था, वो क्या था? पहला हमारा सही पेन का सिलेक्शन और दूसरा हमारा सही पेपर का सिलेक्शन, ठीक है। तो ये दो कार्य तो हमने कर लिया, सही कलम क्या होना चाहिए, सही पेपर क्या होना चाहिए, ये दो कार्य हम लोग समझ गए। इसके बारे में जो जानकारी मिलनी थी वो जानकारी मिल गई। अब राइटिंग को अपने बेसिस पर कैसे सुधारें, एक अच्छी राइटिंग कैसे लेकर के आएँ, इसके लिए क्या कर सकते हैं? तो उसके लिए समझना ये है कि अगर हम लोग गुड हैंड राइटिंग की बात कर रहे हैं, what we are talking, if we are talking about good handwriting, तो ये समझना जरूरी हो जाता है पहले कि what do we call good handwriting और what is a good handwriting, ठीक है ना। अच्छी हैंडराइटिंग किसे बोलते हैं? तो इसके लिए मैं आपको शुरुआती स्लाइड पर ले जाना चाहूँगा। हाँ, points to be noted regarding what is good handwriting. Good handwriting होता क्या है? तो देखिए यहाँ पे एक सैंपल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, you can see over here, ठीक है, कि ये हैंडराइटिंग कितनी क्लीन दिखाई दे रही है, है ना। Each and every letters and also the words are very good, ठीक है, बहुत अच्छे से ये दिख रहा है। अप्रोप्रिएट स्पेसेस दी गई है यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि कोई कैलीग्राफी किया हुआ है। अब कैलीग्राफी का क्या मतलब होता है कि बहुत सुंदर तरीके से इसको सजा सजा कर इस तरीके से लिखना। You don't need to do this, ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि अच्छी हैंडराइटिंग को कैलीग्राफी बोलते हैं। Calligraphy is a different level of art that we student don't need to do, ठीक है। वो एक अलग से एक आर्ट है, कला है, अलग स्पेसिफिक उसका स्थान होता है इस्तेमाल करने का। अगर आपको वो सीखना है then you may go somewhere else and learn that. But what right now we are talking about is, we are talking about We are talking about good handwriting, right? तो ये गुड हैंड राइटिंग कैसा हुआ? तो गुड हैंड राइटिंग में क्या दिखना चाहिए? गुड हैंड राइटिंग में पहला है कि कोई सी तरह का कोई स्मज नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब हम स्मज की बात करते हैं तो आपको याद होगा कि हम लोगों ने स्मज क्या होता है उसके पहले शुरुआत में ही बात कर लिया है, ठीक है। उसके बाद साफ दिखना चाहिए, ये देख सकते हैं आप, ये कितना क्लीन दिख रहा है, साफ सुथरा, किसी तरह का यहाँ पर इस तरीके से घसा हुआ, इस तरीके से किया हुआ, कोई भी लेटर गलत तरीके से प्रोनाउंस नहीं है यहाँ पर, ठीक है, गलत तरीके से लिखा हुआ नहीं है, या फिर अगर लिखते लिखते अगर कुछ हमको से गलती भी हो जाती है, मिट भी जाती है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को हम लोग देखते हैं कि वो कुछ इस तरह से काम कर देते हैं, ऐसे ऐसे कर देते हैं। This is very wrong way to do it, ठीक है, ये बहुत ख़राब तरीका है ऐसा करने का। आप ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा नहीं कीजिए। अगर आपसे कुछ गलती हो गई भी, you can just cut this like this, cut it like this, ठीक है। कोई भी एक लेटर है, अगर गलती से गलत लिखा गया है तो आप उसको एक लाइन खींच के बस उसको सिंपली काट देना है, कम से कम उससे आपका पेपर ख़राब नहीं दिखाई देगा। लेकिन अगर आप जगह जगह पर इस तरीके से स्पॉट्स बनाएंगे, ठीक है, हैंडराइटिंग को हमेशा स्मज करते रहेंगे, तो फिर वो जंग का मैदान बन जाएगा जहाँ पे पूरे खून की छींटें दिखाई देती है, ठीक है, और वो काफ़ी भयावह होता है देखना एज अ टीचर। तो हैंडराइटिंग में हमारा क्या नहीं होना चाहिए, एक अच्छे हैंडराइटिंग में क्या क्या नहीं होना चाहिए, वो है कि वो किसी तरह का स्मजेस नहीं दिखना चाहिए, उसमें साफ दिखना चाहिए, ईजी टू बी रेड, आसानी से टीचर्स को दिखाई दे दे, जिसको आप, जिसके लिए आप आंसर लिख रहे हो। ऑब्वियस सी बात है, जब आप कुछ लिखते हो तो आप क्या चाहते हो? आप चाहते हो कि आपकी वो बात पढ़ी जाए, या आप ये चाहते हैं कि आपकी वो बात पढ़ी ही ना जाए। अगर ये मकसद है कि बात पढ़ी ही ना जाए तो फिर इससे अच्छा है कि मत लिखो। लेकिन अगर कुछ लिखे हो तो ऐसा लिखो कि सामने वाला उसको पढ़ सके, तभी आपके लिखने का कोई महत्व है, otherwise it has got no use, it's better not to write. Feel good to the eyes, आंखों को प्रिय दिखनी चाहिए। तो कई बार इसमें कलम और इंक का फिर इस्तेमाल हो जाता है, यूज़ आ जाता है, पेपर का इस्तेमाल आ जाता है। इसलिए मैंने पेन और पेपर की बात कही कि सामने वाला जो उसको देख रहा है, अगर मैं सपोज़ करो कि कपड़ा पे कपड़े पहना हो तो मैं चाहूँगा ना कि मैं अच्छा दिखूँ, सिंपल सी बात है। उसी तरीके से जब मैं पेपर पे कुछ लिखा है तो हम चाहेंगे कि कोई उसको देखे और समझे कि क्या लिखा गया है और आसानी से दिख सके। अगर वो अच्छा दिख रहा होगा तो निश्चित तौर पर वो हमें अट्रैक्ट करेगा और हमें पढ़ने के लिए मजबूर करेगा, ठीक है। और अगर आपने आंसर अच्छा लिखा है तो एक तो देखने के मार्क्स मिलेंगे। हाँ, ये हो सकता है कि चलो देखने के अलग से कोई मार्क्स नहीं मिलते, लेकिन कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इंप्रेशन आपका टीचर के प्रति, टीचर के मन में ज़रूर आता है और उसका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक बेनिफिट आपको निश्चित तौर पर मिलता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि हाँ, आँखों को वो अच्छी दिखनी चाहिए। विदाउट स्क्रिबल्स, किसी तरह का कोई स्क्रिबल मतलब घसा हुआ नहीं होना चाहिए। मैंने अभी जस्ट बताया कि घसने को क्या कहते हैं, किस तरह से घसते हैं बच्चे, तो कुछ इस प्रकार से ऐसे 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 करके घस देते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। उसके बाद नो कैलीग्राफी नीडेड, किसी तरह का साज सज्जा या बहुत खूबसूरती से इस तरीके से सजा करके कुछ आर्टिस्टिक तरीके से लिखने लिखने की कोई ख़ास बात नहीं है, ऐसा नहीं है। साफ़ सुथरे लेटर्स उभर के आने चाहिए, लेटर्स के बीच में अच्छे स्पेसिंग होने चाहिए, अच्छा वो दिखना चाहिए, इस तरह से स्क्रिबल किया हुआ नहीं होना चाहिए, स्मजेज नहीं होने चाहिए, क्लीन दिखना चाहिए, ठीक है, ये सब होना चाहिए। अच्छे हैंडराइटिंग का मतलब यही होता है। If you follow these qualities, अगर आपके हैंडराइटिंग में, अगर आपकी लिखावट में ये क्वालिटीज़ है, मीन्स आपका हैंडराइटिंग अच्छे हैंडराइटिंग के श्रेणी में निश्चित तौर पर आएगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा बहुत डेवलप करने के लिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं, that we are now gonna discuss. तो तीन चीज़ों पर ध्यान देना है, ठीक है। पहला है हमें जो इस तीन चीज़ों में भी जो उसमें सबसे मेरे तरफ से बहुत हाईली रिकमेंडेड होता है, मैं अपने स्टूडेंट्स को इसके ऊपर प्रैक्टिस करवा चुका हूँ ऑलरेडी और उसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है, ठीक है। तीन बातें मैंने लिखी हैं यहाँ पर। पहला है पैनग्राम्स का प्रैक्टिस। पैनग्राम्स, पैनग्राम्स क्या होता है इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। उसके बाद है प्रैक्टिस ऑन प्लेन पेपर, ठीक है, हम लोग प्लेन पेपर पर प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद है डेली राइटिंग, ठीक है, daily writing a page and analyse. ये तीन मुख्य बातें हैं जिसमें हमें प्रैक्टिस करना है। आगे अगर हमें उन बातों की का ख्याल रखना है, अगर हमको अपने हैंडराइटिंग को सुधारना है तो। अब इन तीनों चीज़ों में मेरा जो अपना पर्सनल सबसे best तरीका मुझे ऐसा लगता है, जो मैंने रिजल्ट्स भी पाए हैं इसको, इसके लिए, वो है प्रैक्टिस ऑन प्लेन पेपर। जी, प्लेन पेपर कहने का मतलब हो गया वाइट पेपर, ठीक है। देखिए रूल्ड पेपर पे लिखना इट बिकम्स वेरी ईजी, ठीक है, काफ़ी आसान हो जाता है। और होता क्या है कि हम लोग कभी प्लेन पेपर पे हार्डली ही लिखते हैं, ठीक है, लेकिन रूल्ड पेपर पे ही जो लिखते हैं वही बहुत ख़राब लिखते हैं। यही बात है ना, जो भी लिखावट हम लोग लिख रहे हैं, हैंडराइटिंग का इशू है, वो कहाँ देखने को मिल रहा है? रूल्ड पेपर पे देखने को मिल रहा है। अब रूल्ड पेपर पे ही एरर हो रहे हैं, रूल्ड पेपर पे ही गंदगी हो रही है, और उसको साफ करने का या उसको ठीक करने का हम उपाय कर रहे हैं। तो अगर एक बात मैं कहना चाहूँगा, चूँकि गुड हैंडराइटिंग के एक फीचर्स में से मैंने बताया वो क्या है कि वह क्लीन दिखना चाहिए, राइट। वो स्मज मतलब नो स्मज होना चाहिए, ठीक है। अभी तुरंत हम लोगों ने देखा है उसमें किसी तरह की कोई स्मजिंग नहीं होनी चाहिए और साफ दिखना चाहिए। अगर ये दो बातें भी आपके हैंडराइटिंग में हैं और अगर कुछ और बातें ऐड किया जाए, थोड़ा सा इजी टू रीड होना चाहिए, ठीक है, इजी टू रीड होना चाहिए। Alignment is also very very necessary part. Alignment, alignment का मतलब अगर हम कोई चीज़ यहाँ से लिखना शुरू किए हैं तो it must follow a straight line path, ठीक है। लेकिन होता क्या है कि कई बार आप देखोगे बच्चों को जब प्लेन पेपर पे लिखते हुए, तो हम पाएंगे कि बच्चे कुछ यहाँ से लिखना शुरू करते हैं, धीरे-धीरे यहाँ चले जाते हैं, फिर यहाँ चले जाते हैं, फिर यहाँ चले जाते हैं, यहाँ से लिखते हैं, फिर ऐसे चला जाता है, फिर कभी ऐसे चला जाता है। तो इस तरीके के अलाइनमेंट निकल के सामने आते हैं। मतलब कोई किसी तरह का कोई अलाइनमेंट है ही नहीं, कहाँ से शुरू करना है, कहाँ ख़त्म करना है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा हैंड जिससे हम लिखते हैं और हमारा आई, ठीक है, जिससे हम देखते हैं, इसमें कोऑर्डिनेशन की कमी है। और handwriting is more about hand and eye coordination, ठीक है, क्योंकि जब तक हम देखेंगे नहीं हमारा हाथ गवर्न नहीं होगा। Only this eye can see, this will send message to our brain and then this brain will send again the message to the hand कि आप कैसा लिख रहे हो, you first analyse, तो फिर हमारा हैंड कंट्रोल में आएगा। लेकिन लिखते वक्त हमारा हैंड हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, जिसके वजह से हम उल्टी सीधे हैंडराइटिंग लिखते हैं, हमारे लेटर फॉर्मेशन पे हमारा ध्यान नहीं होता है, ठीक है। तो आज ये, अ, तरीका मैं बता रहा हूँ कि handwriting is more about technical aspect, talking about technical aspect, more about hand eye coordination, hand और आई का coordination. First you need to see properly, then this when you see, because you know कि आई क्या है, हमारा एक सेंस ऑर्गन है, very very important sense organ this is, right. तो ये इंफॉर्मेशन हमें ब्रेन को देगा कि अलाइनमेंट इज नॉट प्रॉपर। फिर हमारा ये ब्रेन इस हाथ को कंट्रोल करेगा and then we will start, we will automatically start aligning our answers और अलाइनिंग अवर हैंडराइटिंग। तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल play करता है। अब अच्छे से देखने के लिए चीज़ें हमें स्पष्ट तौर पर दिखाई दे कि हम कैसा लिखे हैं, रूल्ड पेपर यहाँ पे बहुत मदद नहीं कर पाता हमें, क्योंकि ऑलरेडी एक लाइन खींची हुई होती है, एक आधार दिया गया होता है। क्यों ना हम इस आधार को ही हटा दें सो that हम प्रॉपर तरीके से अपने आप को देख सकें, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप क्या करेंगे, आप प्लेन पेपर लेंगे, ठीक है। आप क्या लेंगे, आप प्लेन पेपर लेंगे, प्लेन वाइट पेपर, और वाइट पेपर पे लिखना शुरू करेंगे। तो मैं जब ये काम शुरू करवाया अपने स्टूडेंट्स के साथ, शुरुआत में बहुत परेशानी हुई निश्चित तौर पर। शुरुआत में बच्चे ने, बच्चों ने क्या किया, they started writing and the same problem occurred कि उन्होंने यहाँ से कुछ शुरू किया। फॉर एग्जांपल अगर ये लिख रहे हैं अ क्विक ब्राउन फॉक्स, तो वो लिखते लिखते यहाँ पहुँच गए। फिर अगर इसी लाइन को आगे रिपीट करते हैं, क्योंकि कोई बेस, कोई आधार उनके पास नहीं है, कंप्लीटली वाइट शीट मिला हुआ है, तो कहाँ मार्जिन डालना है, कहाँ मार्जिन नहीं डालना है, कहाँ लेटर मेरा कैसे जा रहा है, नहीं जा रहा है, they were not able to analyse it properly at the initial level. लेकिन जब वो चीज़ निकल के सामने आया, they were able to realise, oh I am doing this mistake.
तो फिर उनकी आंखों ने उनको मैसेज दिया कि this line is not proper, ये लाइन टेढ़ा जा रहा है, ये लाइन सीधा जा रहा है, ये लेटर फॉर्मेशन सही नहीं है। वो बिल्कुल स्पष्ट दिखा। And slowly when they started practising on it, वो धीरे धीरे सब कुछ क्या हो गया, सब कुछ अपने आप अलाइंड हो गया। तो बस इसी अलाइनमेंट से ही हैंडराइटिंग में कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ, लेटर्स में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आया, बस अलाइनमेंट ठीक होने से ही उनका हैंडराइटिंग साफ हो गया, वो क्लीन लुक देना शुरू कर दिया। अब समझ में आने लगा कि उन्होंने क्या लिखा है, and they were also able to read what they have read, what they had written. ठीक है, कभी-कभी तो ऐसा भी हो जाता है बच्चों के साथ कि उन्होंने आंसर लिखा है और अगर उन्हीं को बोल दिया जाए कि पढ़ो कि क्या लिखे हो, they are not able to read it, कि उन्होंने क्या लिखा है वो खुद ही नहीं पढ़ पा रहे, तो भाई टीचर कैसे पढ़ के देगा, पढ़ के देगा आपको। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर है कि अगर आप प्लेन पेपर पर लिखना शुरू करते हैं तो स-, आपका हैंड आई कोऑर्डिनेशन इंप्रूव करेगा, और हैंड आई कोऑर्डिनेशन जब इंप्रूव कर गया तो बहुत सिंपल सी बात है कि आपकी अलाइनमेंट स्ट्रेट हो जाएगी, और जब अलाइनमेंट स्ट्रेट हो गया मतलब आपकी हैंडराइटिंग क्लीन दिखेगी और ईजी टू, मतलब ईजी टू फील होगा, फील गुड इफेक्ट देगा, जिसका कारण आपका हैंडराइटिंग अपने आप सुधर जाएगा, अच्छी दिखने लगेगी। ठीक है, तो कोई बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट लेने की कोई खास आवश्यकता नहीं है। You just have to apply this simple rule that for some days, at least for 1 month और 2 months, you may introduce yourself to writing on the white plain page. ठीक है, आप करके देखिए, आपको इसका प्रैक्टिकल रिजल्ट सामने आपको दिखेगा। ठीक है, हाँ, बाकी जो रिकमेंडेशंस मैंने दिया है उनका भी प्रयोग अगर आप कर लेंगे तो और ज़्यादा इफेक्टिव होगा। उसके बाद पैनग्राम्स की बात करते हैं। Now what are pangrams? देखिए पैनग्राम्स आपने सुना होगा, a quick brown fox just jumped over a lazy dog. तो पैनग्राम्स एक प्रकार का सेंटेंस है जिसमें अंग्रेजी के लगभग सभी लेटर्स शामिल होते हैं। जरूरी नहीं कि इनका कोई मीनिंग स्पष्ट निकल के सामने आए, सेंटेंस मीनिंगलेस भी हो सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंस है यहाँ पर इनका हैंडराइटिंग को या लेटर्स के फॉर्मेशंस को इम्प्रूव करने के लिए। इसलिए जो बहुत, अ, क-, पॉपुलर पैनग्राम का इस्तेमाल, अ, होता है वो यही है। हाँ, ये the quick brown fox jumps over the lazy dog, ये एक पैनग्राम है। ठीक है, इसमें आप अंग्रेजी के सभी लेटर्स लगभग देख सकते हैं, आप you can find all the letters over here. उसके बाद कुछ और पैनग्राम्स भी है, जैसे sphinx of black quartz, जज माई वो, 29 लेटर्स है इसमें। ठीक है, how quickly daft jumping zebras vex, 30 letters है इसमें। The five boxing wizards jump quickly, 31 letters है इसमें। मतलब हैंडराइटिंग का मतलब क्या हुआ, अगर हम इंग्लिश लिख रहे हैं तो इंग्लिश के सारे लेटर्स हमें अच्छे से प्रोनाउंस करने आने चाहिए, अच्छे से वो उभरना चाहिए। तो अगर हम पैनग्राम्स का प्रैक्टिस करते हैं प्लेन पेपर पे शुरुआती दौर में, तो हम पाएंगे कि हमारे सारे लेटर्स जो फॉर्मेशन हो रहे हैं वो बहुत सही से होने लगे हैं। अलाइनमेंट्स जो हो रहा है वो अलाइनमेंट सही हो गए हैं हमारे। बस इतना ही तो चाहिए, अलाइनमेंट सही होना चाहिए, लेटर फॉर्मेशन सही से होना चाहिए, दिखने में अच्छा होना चाहिए, इतना काफ़ी है आपके अच्छे हैंडराइटिंग के लिए। ठीक है, कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट लेने की कोई खास आवश्यकता नहीं है। What you have to do is you have to, you have to take the right approach. गलत किसी, अ, ऐसे, अ, चीज़ में नहीं फंसना है जहाँ और ज़्यादा समस्याएं क्रिएट हो जाए, और ऐसी चीज़ें करनी है जो हमारे साथ परमानेंट रहे। ऐसी चीज़ें नहीं करनी है कि फॉर द टाइम ठीक हो जाए और फिर वो ट्रेनिंग जब ख़त्म हुआ और वो चीज़ें बस वापस से उसी लाइन पे ट्रैक पे चली गई। What we have to do is we have to take that thing into our practice and make it our permanent skill, right. उसके लिए ये प्रैक्टिकल अप्रोच है। यू मे प्रैक्टिस पैनग्राम्स, ठीक है, और पैनग्राम का ये सारा एग्जाम्पल मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है। प्लेन पेपर पर प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सुंदर रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। आप 20 दिन करके देखिए, you will find the result yourself, ठीक है, ठीक है। तो पैनग्राम्स की चर्चा हम लोगों ने कर लिया, प्रैक्टिस ऑन प्लेन पेपर इसकी बात हम लोगों ने कर ली, ठीक है। अब daily writing a page and analyse, देखिए इग्नोर कीजिएगा चीज़ों को तो फिर कुछ नहीं होने वाला है। तो daily practicing is very very important. If you have to learn how to ride a bicycle then you need and you must sit on the bicycle and try to ride it. बार बार गिरोगे तभी जाके सीखोगे, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको बाईसाइकिल सीखना इंपॉर्टेंट है तो निश्चित तौर पर आप गिरने के बावजूद भी आप जाओगे, साइकिल चलाओगे, गिरोगे, अगले दिन फिर चलाओगे। अगर आपको बाइक सीखने का मन है तो ऑब्वियस सी बात है बाइक पे बैठ के ही सीखोगे। कार में बैठ के बाईसाइकिल चलाना नहीं सीख सकते या ट्रेन में बैठ के साइकिल चलाना नहीं मोटरसाइकिल चलाना नहीं सीख सकते। आपको जो भी सीखना है उसी के ऊपर बैठ करके, उसी को चला करके, उसी को प्रैक्टिस करके ही सीखोगे, ठीक है। यूट्यूब पे बैठ करके आप किसी जहाज़ को चलाना नहीं सीख सकते हैं। जहाज़ को चलाने के लिए जहाज़ में बैठ के ही सीखना होगा। उसी तरीके से अगर आपको हैंडराइटिंग सुधारना है तो हैंडराइटिंग को प्रैक्टिस करके ही सुधरेगा ये, ठीक है। तो if you have that will, if you really want to improve, then you have to, you must practice daily writing. आप कुछ भी लिखो, आप केवल पैनग्राम ही लिखो ना, बहुत सारे पैनग्राम्स मैंने यहाँ पे दे दिए, आप केवल पैनग्राम ट्राई करो और प्लेन पेपर पे ट्राई करो daily, every day, at least one page for 20 days, 21 days, 30 days. Take a challenge that I will be practicing every day one page pangrams on plain white paper with all the other recommendations that uh, I have given to you. And take this 30 day challenge and I guarantee that you will improve definitely. इसमें कहीं से कोई शक नहीं है, ठीक है। तो daily writing a page and analyse, आप कुछ भी लिख लीजिए, अपनी कहानी लिख लीजिए, डेली रूटीन को लिख लीजिए, पैनग्राम्स लिख लीजिए, whatever you wish you write, ठीक है, और प्रैक्टिस कीजिए। तो प्रैक्टिस पार्टिकुलर लेटर फॉर्मेशन, अलग अलग लेटर फॉर्मेशन को भी कर सकते हैं। हाँ, एक और बड़ा अच्छा चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा आपको। देखिए, warm up is very very important. अब देखिए, जब लेटर फॉर्मेशन की बात करते हैं तो ज़रा गौर करेंगे हम लोग। आप लोगों को पता है जब छोटे बच्चों को लिखाया जाता है, when they are introduced to writing, क्या करवाया जाता है? सबसे पहले उनको बोला जाता है कि आप सीधा लाइन खींचिए, कुछ इस तरीके से, है ना, and they are not able to draw that those lines. जब छोटे बच्चे होते हैं, आ, मतलब आई गेस नर्सरी के बच्चे या प्रेप के बच्चे, uh, जब उनको पहली बार लिखने का अ आ ई ई सिखाया जाता है तो उनको बोला जाता है कि आप सबसे पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ ड्रॉ कीजिए, फिर स्लैंट लाइन ड्रॉ कीजिए, फिर कर्व लाइन भी का भी प्रैक्टिस कीजिए। इस तरीके से किया जाता है।
अब, अब आप बोलोगे सर हम तो छोटे बच्चे हैं नहीं। नहीं, आप छोटे बच्चे ही हैं। अगर आप क्लास सिक्स में आ गए हैं, क्लास सेवन्थ में आ गए हैं, क्लास एट्थ में आ गए हैं, नाइन्थ टेंथ में आ गए हैं और आपकी हैंडराइटिंग की इशू है तो आप छोटे बच्चे ही हैं और शुरुआत आपको बेसिक से ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो लेटर फॉर्मेशन में ये स-, अब क्यों किया जा रहा है ये सब? क्योंकि आप ज़रा गौर करके देखिए, इसका टेक्निकल एस्पेक्ट है। जब हम ए लिखते हैं, if we write, if we are writing a small a, then we are drawing what? We are drawing the curve lines, right? अगर हम बी लिख रहे हैं, again you can see there is one straight line and again there are two curve lines, है कि नहीं? तो इस तरीके से अगर हम लोग एम लिख रहे हैं, स्ट्रेट लाइन्स है, स्लैंट लाइन्स है, और ठीक इसी प्रकार से बाकी सारे लेटर्स हैं। तो आखिर हम लोग ये प्रैक्टिस क्यों बच्चों को करवा रहे हैं? ताकि उनका लेटर फॉर्मेशन, जब वो आगे बढ़ के लेटर फॉर्मेशन करेंगे तो वो करना उनके लिए आसान हो जाए। And if you are able to draw straight lines like this, practicing straight lines like this, ठीक है, और इसको आप अलाइन कर पा रहे हैं, again this will gonna improve your hand eye coordination. बहुत टेक्निकल बात मैं बता रहा हूँ, छोटी सी बात है, छोटे छोटे बात है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण बात है, बहुत प्रैक्टिकल बात है। अगर आप कीजिएगा आपको इसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे कि प्लेन पेपर पे कुछ इस प्रकार से आप ड्रॉ कर सकते हैं और ये कोशिश करेंगे कि ये जो प्लेन पेपर में मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उसको एनालाइज करेंगे, ठीक है। एनालाइज करेंगे एक पेज करने के बाद कि क्या ये सभी रेखाएं जो मैंने ड्रॉ की है वो सीधी है, वो लाइन में आ रही है। निश्चित तौर पर शुरुआत में जब करोगे तो थोड़ी बहुत इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा दिखाई देगा, फिर जब उसको सुधारने की इच्छा आएगी आपके अंदर कि नहीं इसको सुधारना चाहिए, if you take it as a challenge, तो पहले पन्ने, दूसरे पन्ने, तीसरे पन्ने, चौथे पन्ने, and slowly if you move on you will find that you are improving. उसी तरीके से आप कर्व लाइन ड्रॉ करो और देखो कि क्या सारी चीज़ें एक साथ उभर के सामने आ रही है, ठीक है। अगर आप ये कर्व लाइन ड्रॉ करते हैं, again you can use structures like this, because इस स्ट्रक्चर का भी काफ़ी यूज़ होता है, खास करके जब हम कर्सिव राइटिंग लिख रहे होते हैं, ठीक है। आप इस तरह के स्ट्रक्चर का यूज़ कर सकते हैं। अगेन एक और बहुत अच्छा, अ, तकनीक है, अगर आप अपने हैंड आई कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूव करना है तो क्या कर सकते हैं, आप एक सर्कल ड्रॉ करो, बीच में डॉट डालो, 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 और इस तरीके से आप फॉर्मे-, फॉर्मेशन करो, ठीक है। आप करके देखिए। अब देखिए ये क्या हो रहा है। आपका लक्ष्य होना चाहिए कि आप जब ये सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं तो पहली बात तो ये सर्कल ठीक ठाक ड्रॉ हो जाए, उसके बाद जब ये आप डॉट डाल रहे हैं तो ये डॉट आपके सर्कल के बीचों बीच जाए। कोशिश यही करना है, you have to try, practice, practice and then practice. धीरे धीरे क्या होगा कि अगर डॉट इधर उधर भी पड़ रहा है तो समय के साथ वो धीरे धीरे डॉट बीच में पड़ने लगेगा। मीन्स आपका आँख, आपका हाथ ब्रेन के पूरे कंट्रोल में है, पूरे नियंत्रण में है। और तब इस तरह से जब आप अपने आप को टोन्ड अप कीजिएगा, सिंपल सी बात है, उसका जो रिजल्ट सामने दिखाई देगा वो बहुत अच्छा दिखाई देगा, आ, और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपकी हैंडराइटिंग कब सुधर गई।
बिना किसी कोई बहुत ज़्यादा तामझाम किए बहुत सिंपल तरीके से आपकी हैंड राइटिंग इफेक्टिवली सुधर जाएगी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आप कीजिएगा तो इससे आपका वार्म अप होगा, and warm up is very very important if you are going to do any tough task, ठीक है। तो वार्म अप करो अपना, ठीक है। तो all you need to do is to have a consistent desire to improve and practice. अब ये जो सारी बातें करनी थी हैंड राइटिंग को लेकर के वो हम लोगों ने कर ली। एक बार मैं छोटा सा बस रिवीजन दे देता हूँ कि क्या क्या हम लोगों ने चर्चा किया। स्लाइड वन से हम लोग करेंगे इस काम को। Pen paper and handwriting the technical view, ये हमारा टॉपिक था आज का। प्रॉब्लम हम लोगों ने डिस्कस किया कि क्या क्या प्रॉब्लम है, कि हैंड राइटिंग के इशू क्यों है, क्योंकि लेस राइटिंग वर्क है, more focus on rote learning है, इंट्रोडक्शन टू डिजिटल गैजेट्स है, losing importance of pen and paper है, इसकी बात हम लोगों ने की है। उसके बाद फिर हम लोगों ने किया कि how should be your handwriting, handwriting होना कैसा चाहिए भाई, तो इसके बारे में बात की है कि उसमें कोई स्मजेस नहीं होने चाहिए, it should look clean, it should be easy to read, it should feel good to the eyes, without scribbles होने चाहिए, नो कैलीग्राफी नीडेड। और एक सैंपल यहाँ पे हम लोगों ने प्रस्तुत किया कि एक अच्छा हैंड राइटिंग दिखता कैसा है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि एक ख़राब हैंड राइटिंग कैसा दिखता है, इशू क्या क्या देखने को मिलती है, तो कुछ इस प्रकार के जंग के मैदान दिखाई देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने एक कहावत देखा, the pen is mightier than sword, और मेरा अपना जो है you are the warrior, the pen in your hand is like a sword and the paper is the battle ground, and here in this battle field, मतलब ये जो पेपर है इस बैटल फील्ड पे the winner is the one, winner कौन है, विजेता कौन है, who fights the battle but doesn't let any drop of blood fall on the ground. इस पेपर के ग्राउंड पर इनफैक्ट अगर रियल बैटल फील्ड में भी हो तो एक अच्छा योद्धा वही कहलाएगा जो बिना खून का एक कतरा बहाए वो मैदानी जंग को जीत के आया हो। अगर जंग में खून ना बहा और एक विजेता ने कुछ इस तरीके से काम किया कि बिना किसी युद्ध किए ही युद्ध जीत गया हो, तो ऑब्वियसली बात है ही इज़ द विनर। तो इस बैटल ग्राउंड पे भी वही हाल है। अगर बिना किसी घिचपिच किए हुए अगर आप उस बैटल ग्राउंड को साफ सुथरा रखते हुए अपनी बातों को लिख देते हैं, यू आर द विनर, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि राइट पेन क्या होना चाहिए, कि it should not smudge, it should be easy to hold, it must have a nice grip, the ink should not be too dark और too light, it should write smooth and should not bleed, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने बात किया टाइप्स ऑफ पेन्स के बारे में, जिसमें हम लोगों ने बॉल पेन की चर्चा की, फिर हम लोगों ने जेल पेन्स की चर्चा की, फिर हम लोगों ने टिप साइजेस की भी बात की है, 0.5, 0.6, 0.7, इन सब के एक एक इंपॉर्टेंस को हम लोगों ने समझा है, ठीक है। फिर जेल पेन्स के इंपॉर्टेंस, रोलर बॉल क्या होता है उसकी बात की। फाउंटेन पेन्स को मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ जनरली बच्चों के लिए आज के समय में। और इम्प्रूव कैसे करें इसके लिए हम लोगों ने तीन विषय पे बात की, तीन टॉपिक्स पे बात किया, और साथ में एक एडिशनल जो हम लोगों ने प्रैक्टिस करके जो मैंने आपको बताया कि पैनग्राम्स ट्राई कीजिए आप लोग, प्लेन पेपर पे लिखना शुरू कीजिए, प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए, और yes daily writing and writing a page and analyse. और लास्ट में जाते जाते प्रैक्टिस पार्ट sorry, practice particular letter formation, and all you need to do is to have a consistent desire to improve and practice. Without practice, if you have the desire then practice, without practice ये नहीं सुधर सकता। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो, ये पूरा एपिसोड पसंद आया होगा और इसका लाभ आपको मिलेगा। मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, आप करके देखिए, लाभ ना मिले तो आप कमेंट करके मुझे बताइएगा, <laughs> लेकिन लाभ मिलेगा ये श्योर है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।